बच्चों, आपने अपने चारों तरफ़ कई तरह के जीव देखे होंगे। इनमें से कुछ जीव पानी में रहते हैं तो कुछ हवा में दिखाई पड़ते हैं। कुछ स्थल में रहते हैं तो कुछ पेड़ों पर रहते हैं। जैसे ये देखो, कितनी सारी मछलियाँ हमें पानी में दिखाई दे रही हैं। बतख भी है और वो किनारे कौन आराम कर रहा है? ये तो मगरमच्छ है। हवा में हमें कबूतर और मैना दिखाई दे रहे हैं। कुत्ता और बिल्ली, ये तो सामान्यतः आपने देखे ही होंगे। कुछ जीव जो होते हैं वो इतने सूक्ष्म होते हैं जो हमें सामान्य आँखों से दिखाई नहीं देते, जैसे कि अमीबा, युगलिना, इनके बारे में तो आपने पढ़ा ही होगा। और कुछ जीव इतने विशाल, अरे बाप रे, ये देखो, इतना बड़ा गजराज हाथी चला आ रहा है। और ब्लू व्हेल, उसके बारे में भी आपने सुना होगा कि वो कितनी विशाल होती है। तो आपने देखा हमारा जीव जगत कितना विचित्र और कितना विशाल है। इसके अलावा आपके चारों तरफ़ ये पेड़ पौधे, बरगद का पेड़ आपने देखा है? कितना विशाल होता है। और आपके तरफ़ चारों तरफ़ फैली हुई ये घास कितनी छोटी होती है। कुछ पौधे जो होते हैं वो पानी में उगते हैं और कुछ रेगिस्तान में। कुछ पौधे भूमि के नीचे उगते हैं तो कुछ भूमि के ऊपर। इस प्रकार हमने देखा कि पौधे और हमारे पेड़ पौधे जीव जंतुओं में कितनी विविधता पाई जाती है। आज हम जीवों में पाए जाने वाली विविधता और वर्गीकरण पर चर्चा करेंगे। पौधों और जंतुओं के समूहीकरण का आधार क्या-क्या होता है, इस पर बात करेंगे। और साथ ही उनका वर्गीकरण किन-किन वैज्ञानिकों ने और कब-कब किया, इन सभी चीज़ों की चर्चा करेंगे। साथ ही यह भी देखेंगे कि इस विशाल सजीव जगत को पढ़ना और समझना इतना आसान कैसे हो सका। इन सभी बातों की चर्चा आइए हम इस अध्याय में करते हैं।
अध्याय एक, जैव विविधता एवं वर्गीकरण, biodiversity एंड classification. जैव विविधता, biodiversity. हम अपने आसपास देखें तो हमें कई प्रकार के जीवों के समूह दिखाई देते हैं। इन जीव समूह के सदस्यों में भिन्नताएँ भी हैं व समानताएँ भी। जैसे कि घोड़े, बिल्ली, कुत्ते आदि जानवरों के समूह को दर्शाते हैं तथा नीम, बरगद, जामुन, अनार आदि पेड़ पौधों के समूह को दर्शाते हैं। यदि हम इन दोनों समूह के सदस्यों के लक्षणों की तुलना करें तो हम पाते हैं कि एक समूह विशेष के सदस्य अन्य समूह की अपेक्षा अधिक समान लक्षण रखते हैं। इन समूह के सदस्यों को और भी छोटे-छोटे समूहों में बांटा जा सकता है। उदाहरण के लिए घोड़ों का समूह, बिल्लियों का समूह, कुत्तों का समूह, नीम के पेड़ों का समूह, धतूरा के पौधों का समूह आदि।
इन छोटे-छोटे समूह के सदस्यों की तुलना करने पर हम पाते हैं कि इनमें अधिकांश लक्षण समान होते हैं तथा ये लक्षण उन्हें अन्य छोटे समूहों से अलग करते हैं। ये लक्षण इस समूह के सभी सदस्यों में मिलते हैं, चाहे वह सदस्य पृथ्वी के किसी भी क्षेत्र विशेष में रहता है। यही उस समूह विशेष के लक्षण कहलाते हैं तथा इन्हीं के आधार पर उस समूह को जाति की संज्ञा दी जाती है। उदाहरण के लिए हम मनुष्यों के समूह की ही बात करते हैं। सभी मनुष्य, चाहे वे पृथ्वी के किसी भी क्षेत्र में निवास करते हों, सभी में सुविकसित मस्तिष्क, त्वचा पर कम घने बाल पाए जाते हैं। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि सारे लक्षण मनुष्य जाति के हैं, जो इन्हें अन्य जाति के सदस्यों से भिन्न बनाते हैं। क्या एक ही जाति के सभी सदस्य सारे लक्षणों में समानता रखते हैं? इस विषय पर अपने साथियों से चर्चा करें। अभी तक हमने एक ही जाति के सदस्यों में समानताओं की बात की है। आइए हम कुछ क्रियाकलापों की सहायता से इनमें पाए जाने वाले अंतरों को समझते हैं। क्रियाकलाप एक, समान दिखने वाले कोई भी दो पौधों का अवलोकन। अपने आसपास से लगभग समान आकार के दो पौधे इकट्ठा करें एवं सारणी क्रमांक एक में इन पौधों का नाम, तने की लंबाई, इनके पत्तियों की संख्या, पत्तियों के आकार व आकृति, पत्तियों का रंग, पत्तियों के किनारे, शिरा विन्यास से संबंधित विवरण भरें। एक समान दिखने वाले दो पौधों में आपको क्या-क्या अंतर दिखाई दिए? क्या आप हूबहू एक जैसे दो पौधों या दो पत्तियाँ ढूंढ सकते हैं?